Welcome back to our channel education learning point. दोस्तों, ये आज का हमारा टेस्ट नंबर तैंतीस है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है, भारत में आर्द्र भूमि सम्मेलन रामसर कन्वेंशन किस वर्ष लागू हुआ? जो हमारा रामसर कन्वेंशन है, यानी कि आर्द्र भूमि जो सम्मेलन है, वो किस वर्ष लागू हुआ? वो हुआ हमारा 1982 को। 1982 को। ऑप्शन सी हमारा सही है। ये आर्द्र भूमि जो कन्वेंशन है, ये किस आ, मतलब ये क्या है? ये ये जो है, ये रामसर वह आर्द्र भूमि या नम भूमि है जिन्हें रामसर कन्वेंशन के तहत इंटरनेशनल महत्व दिया जाता है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय महत्व का महत्व का दर्जा दिया जाता है। तो ये रामसर साइट्स हो गई हमारी। अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों पर रामसर सम्मेलन विशेष रूप से जल पक्षी आवास के रूप में आर्द्र भूमि के संरक्षण और सतत उपयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है ये आर्द्र भूमि सम्मेलन। और इसको क्या कहते हैं? इसको एक वेटलैंड वेटलैंड कन्वेंशन भी कन्वेंशन भी कहा जाता है। इसको रामसर कन्वेंशन को वेटलैंड कन्वेंशन भी कहा जाता है। और इसका जो नाम है वो ईरान का एक शहर शहर है, ईरान का एक शहर है रामसर, उसके नाम पर रखा गया है। और वहाँ पर ये संधि हुई थी। तो ये संधि कब कब हुई थी? 1971 में ये संधि हुई थी। इस पर हस्ताक्षर हुए थे, जहाँ पर 1971 में कन्वेंशन पर हस्ताक्षर किए गए थे। और जो हमारी टोटल नंबर ऑफ साइट्स हैं वो कितनी हैं? पहले तो हमारी टोटल नंबर ऑफ साइट्स जो थी वो थी 47, अब जो है लगभग उनचास हो चुकी है हमारी जो रामसर साइट्स हैं वो उनचास हो चुकी हैं। और जिनमें अभी रिसेंटली जोड़ी गई हैं दो दो रामसर साइट्स इसमें जोड़ी गई हैं। तो वो है एक गुजरात गुजरात का जो जामनगर है, गुजरात का जो जामनगर के पास है खिजड़िया खिजड़िया पक्षी अभ्यारण्य है, उसको जोड़ा गया है एक तो। और दूसरा हमारा उत्तर प्रदेश में एक बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य है, यूपी में बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य है एक, उसको जोड़ा गया। तो, तो टोटल टोटल हमारी जो नंबर ऑफ साइट्स हैं वो कितनी है? वो है 49। इसका आंसर है हमारा 1982, जिनको वेटलैंड कन्वेंशन भी कहा जाता है। और ईरान का एक शहर है रामसर, उसके नाम पर इसका नाम रखा गया है, जहाँ पर 1971 में यहाँ पर हस्ताक्षर हुए थे। रिसेंटली अभी दो इसमें साइट्स जोड़ी गई हैं, जो कि एक गुजरात में गुजरात में जामनगर के पास खिजड़िया पक्षी अभ्यारण्य को और उत्तर प्रदेश में बखीरा अभी वन्यजीव अभ्यारण्य को इसमें जोड़ा गया है। तो अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है दो, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? भारत छोड़ो जो आंदोलन था वो कब शुरू हुआ? वो हमारा हुआ अगस्त 1942 में। ये किसे, इसका जो लक्ष्य था, ये इसका लक्ष्य क्या था? इसका लक्ष्य था भारत में ब्रिटिश भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को समाप्त करना, ब्रिटिश साम्राज्य को समाप्त करना इसका लक्ष्य था भारत छोड़ो आंदोलन का। और जो कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय हुआ था, द्वितीय विश्व युद्ध के समय, विश्व युद्ध के समय हुआ था ये भारत छोड़ो आंदोलन। तो अगला प्रश्न हमारा, प्रश्न संख्या है हमारी तीन। वर्तमान सरकार द्वारा शुरू की गई निम्नलिखित में से कौन सी योजना अपने उद्देश्य से सही ढंग से मेल खाती है? तो इनमें से जो भी स्कीम है ये ये अपने उद्देश्य से जो इनका लक्ष्य है उससे कौन सी सही स्कीम वो मेल खाती है? तो वो मेल खाती है हमारी ऑप्शन ए, सुमन योजना, यानी कि गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क दवा। ये इसका ये जो सुमन योजना है ये गर्भवती महिलाओं से संबंधित योजना है और निःशुल्क दवा इन, इनको प्रदान की जाएगी इसमें। और इसका जो पूरा नाम है सुमन, इसका क्या फुल फॉर्म क्या है सुमन की? सुमन की फुल फॉर्म है सुरक्षित मातृत्व आश्वासन सुमन स्कीम। फिर से बता दूं मैं आपको, सुरक्षित मातृत्व आश, आश्वासन सुमन स्कीम, ये इसकी फुल फॉर्म है। और जो इसकी जो शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? ये हुई थी दस अक्टूबर दस अक्टूबर 2019 को इसकी शुरुआत हुई थी। तो हमारा जो नेक्स्ट है, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या कहता है हमारा? उस बल का क्या नाम है जिससे पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर खींचती है? उस बल का क्या नाम है जिससे पृथ्वी जो है वो प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर खींचती है? तो ज़्यादातर बच्चों को, आप लोगों को पता होगा कि इसका जो आंसर है वो क्या होगा। तो इसका आंसर है हमारा बी, गुरुत्वाकर्षण, यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स। तो जो इसका आंसर है ऑप्शन बी हमारा सही है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है पाँच। निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत शैली में प्रसिद्ध तबला वादक नहीं है? तो जो इनमें से जो प्रसिद्ध तबला वादक नहीं है वो कौन है? वो है हमारे अमजद अली साहब। अमजद अली साहब जो हैं वो तबला से संबंधित नहीं है, ये सरोद वादक हैं। सरोद वादक हैं अमजद अली साहब, जिनको 1991 में 1991 में पद्म विभूषण पद्म भूषण से भी पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया है अमजद अली साहब को, जो कि एक सरोद वादक हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे पद्म पद्म भूषण से भी सम्मानित हैं जो कि। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है छः। मानव अधिकारों के क्षेत्र में संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय कौन हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? बाबा आमटे। ऑप्शन डी हमारा सही है। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है सात। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी जिसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था? तो इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर होगा हमारा जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जिसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था। और ये जो पूर्ण स्वराज जो पूर्ण स्वराज जो घोषित हुआ था इकतीस दिसंबर इकतीस दिसंबर इकतीस दिसंबर को ये जो लक्ष्य था इनका, ये घोषित हुआ था, ये कब हुआ था? इकतीस दिसंबर 1921 को पंजाब प्रांत की राजधानी जो लाहौर है, वहाँ पर पूर्ण स्वराज को कांग्रेस का जो लक्ष्य था वो घोषित किया गया था इकतीस दिसंबर 1921 को। जो हमारा आंसर है वो है option A is correct, Jawaharlal Nehru. अगला प्रश्न हमारा, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ये जो पूर्ण स्वराज का जो प्रस्ताव पारित हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। और जो इसका जो लक्ष्य घोषित किया गया था इसका, वो कब किया गया था? वो किया गया था हमारा इकतीस दिसंबर इकतीस दिसंबर 1921 को। तो इसका आंसर हमारा जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या हमारी आठ, अहमद शाह अब्दाली ने किस युद्ध में मराठों को हराया था? तो वो हराया था पानीपत के तीसरे युद्ध में। और ये जो पानीपत का जो तीसरा युद्ध था, सबसे पहले तो ये किस किस के बीच में हुआ था? ये हुआ था अहमद शाह अब्दाली और सदाशिव राव भाऊ, सदाशिव सदाशिव राव भाऊ के बीच में हुआ, भाऊ के बीच में हुआ था ये युद्ध। और इसमें जो जीत हुई थी वो किसकी हुई थी? वो अहमद शाह अब्दाली की जीत हुई थी जिसमें। और ये कब हुआ था? ये हुआ था चौदह जनवरी चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को पानीपत पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था वो हुआ था। और अच्छा, पानीपत का, माफ़ कीजिएगा, पानीपत का जो दूसरा युद्ध था वो कब हुआ था? पानीपत का जो दूसरा युद्ध था वो हुआ था हमारा आ, आ, दूसरा युद्ध था हमारा हेमू और अकबर के बीच में था। हेमू और अकबर के बीच हुआ था, जिसमें अकबर की जीत हुई थी, अकबर की जीत हुई थी। और ये कब हुआ था? ये हमारा हुआ था दूसरा युद्ध पाँच नवंबर पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था। किसके बीच में? अकबर और हेमू के बीच में, जिसमें अकबर की जीत हुई थी और पंद्रह सौ पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को हुआ था। और जो पानीपत का जो प्रथम युद्ध है वो किसके बीच हुआ था? वो हुआ था बाबर बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। बाबर और लोदी के बीच में हुआ था। कब हुआ था ये? ये हुआ था इक्कीस अप्रैल 1926 को। इक्कीस अप्रैल 1926 को पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था ये हुआ था, जिसमें बाबर की जीत हुई थी। तो अगला प्रश्न है, इसका जो आंसर है हमारा हमारा है वो है पानीपत का तीसरा युद्ध। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है नौ, कौन सी नदी तिब्बत से निकलती है और अरुणाचल प्रदेश से हो, होकर भारत में प्रवेश करती है? होकर माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर होकर है। आ, कौन सी नदी तिब्बत से निकलती है और अरुणाचल प्रदेश से होकर भारत में प्रवेश करती है? तो वो कौन सी नदी है? वो है हमारी ब्रह्मपुत्र नदी। ऑप्शन बी हमारा सही है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है दस। गारो खासी रेंज भारत के किस राज्य में स्थित है? गारो खासी जो रेंज है भारत के किस राज्य में स्थित है? तो वो हमारी स्थित है मेघालय में। ऑप्शन ए हमारा सही है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है ग्यारह। भारत में लुप्त प्राय एस्टुअरिन मगरमच्छ संरक्षण के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? तो वो प्रसिद्ध है भीतरकनिका वन्यजीव अभ्यारण्य ओडिशा में, जो कि ओडिशा में है। फिर से बता दूं मैं आपको, भारत में जो लुप्त प्राय एस्टुअरिन मगरमच्छ संरक्षण के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? तो वो है भीतरकनिका वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि ओडिशा में है। अगला प्रश्न हमारा, प्रश्न संख्या है बारह। निम्नलिखित में से किस नेत्र विकार को आलसी आंख यानी लेजी आई के रूप में भी जाना जाता है? तो बताइए इसके, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा हमारा एम्बिलोपिया, एम्बिलोपिया। ऑप्शन डी हमारा सही है, जिसको लेजी आई के रूप में यानी आलसी आंख के रूप में भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है तेरह। यूनेस्को ने 21 वर्ष में योग 21 वर्ष में योग को अपनी अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है। तो किसको योग को कब शामिल किया गया है ये? यूनेस्को की जो विश्व विरासत विरासत जो सूची होती है उसमें कब शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया हमारा, पता होगा आप लोगों को, ऑप्शन बी हमारा सही है, 2016 में योग को। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या है हमारी चौदह। किस चोल शासक को लोकप्रिय रूप में गंगा का विजेता कहा जाता है? तो वो किसको कहा जाता है? वो कहा जाता है राजेंद्र चोल प्रथम को। ऑप्शन डी हमारा सही है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है पंद्रह। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में एक प्रसिद्ध जीवाश्रय स्थल है जहां एक डायनासोर का पूर्ण कंकाल मिला था? तो जो हमारा इसमें से जो भारत का एक प्रसिद्ध जीव आश्रय स्थल है जहाँ पर एक डायनासोर का पूर्ण कंकाल मिला था, तो वो कौन सी जगह है? वो है हमारी बदाम, महाराष्ट्र में। ऑप्शन सी हमारा सही है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है सोलह। भारत के किस गवर्नर जनरल ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को अपराध घोषित कर समाप्त कर दिया था? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर क्या है बताइए। सती प्रथा को अठारह सौ उनतीस में किसने अपराध घोषित, गवर्नर जनरल ने घोषित कर दिया था? तो वो कर दिया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। Lord William Bentinck, option B हमारा सही है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या सत्रह। सत्रिया किस राज्य का पारंपरिक हिंदू शास्त्रीय नृत्य है? तो ये किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है? ये हमारा नृत्य है असम का। ये वर्ष 2000 में इस नृत्य को भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में इसको शामिल किया गया था। 2008 में, 2000 में, माफ़ कीजिएगा, 2000 में इस नृत्य को शास्त्रीय जो नृत्य हैं वो भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में इस नृत्य को शामिल किया गया था। किसको? सत्रिया नृत्य को। और ये ये जो इसके जो संस्थापक हैं वो कौन है? इसके संस्थापक हैं श्रीमंता शंकरदेव।
श्रीमंता शंकरदेव इसके संस्थापक हैं सत्रिया नृत्य के, जो कि असम का नृत्य है और 2000 सन 2000 में इस नृत्य को भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में सम्मिलित होने का गौरव प्राप्त हुआ था। तो इसका आंसर हमारा ए सही है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है अठारह। भारत में पिछड़ा और अल्पसंख्यक समुदाय कर्मचारी संघ की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1978 में। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है उन्नीस। भारत पूर्व में किन देशों के साथ अपनी भूमि सीमा साझा करता है? तो किन किस देशों के साथ भूमि साझा करता है अपनी भारत? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है हमारा म्यांमार और बांग्लादेश। ऑप्शन बी हमारा सही है। अदार नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो अदार नदी जो है उसका उद्गम कहाँ से होता है? इसका उद्गम जो है वो है चैम्बर चैम्बर मबक्कम झील। ऑप्शन ए हमारा सही है। दोस्तों, आज के प्रश्नों की श्रृंखला तो हमारी यहीं पर समाप्त हुई और क्वेश्चन ऑफ द डे जो है हमारा वो है सिख गुरुओं के इतिहास को स्कूली पाठ्यक्रम में शामिल करने वाला कौन सा राज्य है? तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर नहीं करते हैं तो हमें भी इससे मोटिवेशन डाउन हो जाता है हमारा। तो प्लीज़ इतनी तो रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आप एक आंसर भी कर देंगे तो हमें ये लगेगा कि कहीं ना कहीं आप इंटरेस्ट ले रहे हैं वीडियोस में, हम भी मेहनत करते हैं, तो थोड़ा सा मोटिवेशन तो हमें भी चाहिए। अगर ऐसा नहीं है कि ये चीज़ें आपके काम की नहीं है, काम की तो हैं आपकी, और कहीं ना कहीं किसी भी एग्जामिनेशन एग्ज़ाम्स में आ ही जाएंगे ये। तो आपका आपसे इतना अनुरोध है, इतनी रिक्वेस्ट तो है कि प्लीज़ इसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर इसका आंसर दिया कीजिए। क्वेश्चन ऑफ द डे आपकी ही अच्छाई के लिए इसमें डाला गया है, क्योंकि इसमें आपका एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन जुड़ जाता है, तो इससे ये पता लगेगा कि आपकी जानकारी किस लेवल तक की, आपकी लेवल तक की तैयारी है या नहीं है। तो अब मिलते हैं अगले अगली श्रृंखला में, तब तक के लिए नमस्कार।